Hello everyone, welcome to the session. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं ग्रेड टेंथ की बहुत interesting poem How to Tell Wild Animals by Carolyn Wells. ये एक बहुत अम्यूजिंग पोम है। इसमें पोएट हमें समझा रहे हैं कि हम अगर वाइल्ड एनिमल्स के सामने आ जाएं तो उनको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सा एनिमल है। तो पोएट हमें इंट्रोड्यूस करा रहे हैं अलग-अलग तरीके के वाइल्ड एनिमल्स से, जैसे कि Asian lion, Bengal tiger, bear, crocodile, और ये एक्सप्लेन वो एक बहुत ह्यूमरस वे में हमें कर रहे हैं पोएम के जरिए। तो चलिए इस पोएम को डिस्कस करते हैं डिटेल में। शुरू करते हैं फर्स्ट स्टैंजा से। इसमें पोएट ये बता रहे हैं कि कभी अगर आप ईस्टर्न जंगल में से जा रहे हो तो आपके सामने एकदम से एक बड़ा सा ब्राउनिश येलो बीस्ट आ जाए जो आपकी तरफ को बढ़ रहा हो, और वो एकदम से आके आपके ऊपर पाउंस करेगा, जंप करेगा और आपको मार देगा। और अगर वो रोर करता है जब आप मर रहे हो, जब वो आपको खा रहा है, तो आप श्योर हो सकते हो कि वो जो बीस्ट है वो और कोई नहीं, एशियन लायन है। तो पोएट बहुत ह्यूमरसली हमें एक्सप्लेन करते हैं कि एशियन लायन किस तरीके से एक इंसान को अपने गरजने से, अपनी रोर से ही मार सकता है। चलिए अब डिस्कस करते हैं हम सेकंड स्टैंजा। इसमें पोएट बताती हैं कि अगर आप रोम कर रहे हैं फिर से ईस्टर्न जंगल में, तो हो सकता है कभी आपका सामना हो एक ग्रेसफुल लुकिंग बीस्ट के साथ। उसकी बॉडी के ऊपर ब्लैक स्ट्राइप्स होगी, येलो कलर की बॉडी और ब्लैक स्ट्राइप्स। आपको ये नोटिस करना है कि क्या वो आपको खाता है या नहीं, और अगर वो आपको खा जाता है तो आप श्योर हो जाइए कि ये बंगाल टाइगर है। ये एक बहुत सिंपल रूल है आइडेंटिफाई करने के लिए इस बीस्ट को। तो moving on to the third stanza, इसमें पोइट बताती है कि अगर आप लेजरली वॉक ले रहे हैं, कैजुअल वॉक ले रहे हैं ईस्टर्न जंगल में, और एक बीस्ट आपके व्यू में आ जाता है, उसकी जो हाइड है, उसकी जो स्किन है वो कवर्ड है स्पॉट्स के साथ, ब्लैक स्पॉट्स, और अगर वो आपके ऊपर लीप कर देता है, जंप कर जाता है, तो समझ जाइए कि वो एक लेपर्ड है। हालांकि आप बेशक जब वो जंप कर रहा है आपके ऊपर, खा रहा है आपको, आप दर्द में चिल्ला रहे हो, पर ये आपकी कोई मदद नहीं करेगा। ये दोबारा आपके ऊपर जंप करेगा और आप बेशक चिल्लाते रहिए पेन में, उसके ऊपर कोई असर नहीं होगा। तो इस स्टैंजा में पोएट हमें बता रही हैं कि लेपर्ड का क्या कैरेक्टरिस्टिक है।
Moving on to the fourth stanza, poet बताती हैं कि हो सकता है किसी टाइम आप अपने यार्ड में घूम रहे हो और वहाँ पे आप मिले एक ऐसे क्रीचर को जो आपको पकड़ के हग कर ले, बहुत जोर के हग दे, तो आप श्योर हो जाइए कि वो जो एनिमल है वो एक बियर है। और अगर आप उसे नई नई हेजिटेशन दिखाएँगे कि मुझे तुम्हें हग नहीं करना, मैं तुम्हारा हग एक्सेप्ट नहीं करूँगा, उसी टाइम वो आपको एक और लविंग हग दे देगा। और बी केयरफुल, उसका हग खतरनाक हो सकता है। Moving on to the fifth stanza, एक नोविस यानी कि एक नौसिखिया थोड़ा कंफ्यूज्ड हो सकता है डिस्टिंग्विश करने में बीस्ट ऑफ प्रे। बट अगर हम बात करें, इतना भी मुश्किल नहीं है डिस्टिंग्विश करना एक क्रोकोडाइल के बीच में और एक हाइनस के बीच में, एक जानवर जो अफ्रीका में मिलता है। दोनों में फर्क सिर्फ इतना है कि जो क्रोकोडाइल है वो हमेशा आपके पास आएगा अपनी आँखों में आँसू लेके, लेकिन अगर आप हाइनस की बात करें वो आपके पास आएगा एक बड़ी स्माइल के साथ। दोनों जानवर डेंजरस हैं, बी केयरफुल, दोनों खत्म कर देंगे इंसान। Moving on to six stanza, इसमें पोइट बताते हैं एक ट्रू कमिलियन के बारे में, यानी कि गिरगिट के बारे में, जो एक छोटा सा जानवर है। वो लिजर्ड के जैसे दिखाई देता है, उसके ना तो कोई कान होते हैं और ना ही उसके पास एक भी विंग होता है। तो अगर आप एक पेड़ देख रहे हैं जिसपे आपको ऐसे लग रहा है कि कुछ भी नहीं है, हालाँकि वो गिरगिट उसके ऊपर बैठी है, तो सावधान हो जाइए क्योंकि गिरगिट ने अपना रंग बदल लिया है और उसने ट्री का रंग पकड़ लिया है। तो ये थी एनिमल्स के बारे में पोम। आई होप आप लोगों को समझ आ गई होगी। अगर आपको अच्छी लगी please make sure you like, share and subscribe the video. Thank you, bye bye.